दॉक्टर साहब आप बताईए कि हिपिटाइटिस बी क्या होता है देखें हिपिटाइटिस बी एक वाइरस होता है जो कि बहुत ही खतरनाक वाइरस है और लिवर को डेमेज करता है Hepatitis B की prevalence जो है व्यापकता जो है हिंदुस्तान में और पुरे वर्ड में काफी जादा है ऐसा माना जाता है कि लबग 2-5% जन्संग क्या भारत की जन्संग क्या Hepatitis B से ग्रसित है Hepatitis B जो फेलता है वो कुछ विशेश प्रिस्तितियां होती है जैसे अगर कोई Hepatitis B पोजिटिव व्यक्ति है तो उसके Blood के Contact में आने से किसी दूसरे व्यक्ति को जिसको Hepatitis B नहीं है उसको वो बिमारी हो सकती है वो वाइरस उसके सरी में जा सकता है Blood का Contact कई तरीके से हो सकता है जैसे अगर कोई IV Drug Abuser है वो सेम इंजेक्शन और निडिल्स को शेर करते है या जैसे कोई Barber है वो उसकी Blood जो है वो अगर शेर करता है दो लोगों के बीच में और Blood Transfusion से बहुत सालों पहले ऐसा होता था कि Blood Transfusion में जब Blood Banks होते थे हिपिटाइटिस B को चेक नहीं करते थे तो Blood Transfusion के मादियम से हिपिटाइटिस B चला जाया करता था लेकिन सोभागे वज़ पिछले कुछ सालों से हर Blood Bank हिपिटाइटिस B और C की जांच करता है इसके अलावा हिपिटाइटिस B मा से बच्चे में जा सकता है अगर मा को हिपिटाइटिस B है तो जन्म के दोरान मा अपने बच्चे को हिपिटाइटिस B दे सकती है तो इसलिए हिपिटाइटिस B मा से बच्चे में जा सकता है Blood Transfusion के थू जा सकता है और साथ में Sexual Contact के थू जा सकता है पती-पत्नी में Transmit हो सकता है या Multiple Sex Partners है या Homosexual Sex Partners है उनमें हिपिटाइटिस B और हिपिटाइटिस C दोरों Transfers हो सकता है ये Common Mode है सर, किसी भी मरीज को कब और कैसे पता चलता है कि उसे हिपिटाइटिस B है? देखी, दुरुभाग्यवस होता है, कि हिपिटाइटिस B को बहार से मालुम नहीं चलता है हगर कोई वियक्ति हिपिटाइटिस B से ग्रसित है या हिपिटाइटिस B का Carrier है और हिपिटाइटिस B लेके जा रहा है अपने साथ तो बहार से लोग बिल्कुल सामय नहीं दिखता है तो हिपिटाइटिस B का जब तक बलड टेस्ट नहीं कराएंगे तब तक हिपिटाइटिस B को प्रारंबिक अवस्ता में नहीं पहचाना जा सकता लेकिन अगर हिपिटाइटिस B की वज़े से बाद में लिवर बहुत अधी खराब हो जाता है सिरोसिस हो जाता है पीलिया होता है उस टाइम आप यह समझ सकते हैं कि अभी हिपिटाइटिस B की वज़े से लिवर खराब हुआ है लेकिन प्रावर्म भी का वस्ता में मैं करूंगा कि 90% कैसे इसमें हिपिटाइटिस भी बिना टेस्ट के नहीं पता लगाए जा सकता है हिपिटाइटिस के ट्रीटमेट के लिए कौन-कौन सी दवाईएं एविलेबल हैं और उनकी क्या खरचे हैं पूरे ट्रीटमेट में करीब कितना खरचा आ जाता है अगर आपने पहले कभी वेक्सिन नहीं लगाया है हिपिटाइटिस B का तो संभव है कि आप भी हिपिटाइटिस B से ग्रसित हो सकते हैं और उसके लिए आप एक हिपिटाइटिस B का स्क्रिनिंग जो होता है वो जरूर कराएं किसी भी लेबोरेट्री में जा करके या कई बार केम्प भी लगते हैं उन में कुछ प्रोबलम होती है या इल्ट्रासाउंड में लिवर में कुछ प्रोबलम होती है लिवर भढ़ा हुआ होता है या सिकुट गया होता है दूसरी चीज़ यह हो सकती कि बहुत बार जब लोग अपने बाहर वीजा के लिए अपलाई करते हैं या कुछ नोकरी के लिए आविदन करते हैं तब उनका हिपिटाइटिस B स्क्रीनिंग होता है तो ज़्यादतर लोग इसी तरह से पकड़ में आते हैं हिपिटाइटिस B के लिए सर अगर किसी मरीज को हिपिटाइटिस B है तो उसको इलाज तुरंध शुरू करना ज़रूरी है हिपिटाइटिस B है तो सबसे पहले हमें ये देखना पड़ता है कि हिपिटाइटिस B वाइरस की quantity उसके सरीर में कितनी है और virus active है, यानि की और उसकी संख्या बहुत कम है या नगन्य है निल के आसपास है तो हो सकता है कि आपको अभी तुरंत इलाज की जुरत ना पढ़े लेकिन आपको एक follow-up में रहना पड़ता है आपको हर बार 6 मुने बाद या साल बर बाद टेस्ट कराने पड़ते हैं क्योंकि Hepatitis B की संख्या कभी भी भढ़ सकती है निस्क्रिय Hepatitis B कभी भी संख्रिय Hepatitis B में बदल सकता है और उस टाइम वो आपके लिवर को डेमेज कर सकता है तो आपको Hepatitis B के इलाज की जुरत है या नहीं है ये कई चीजों पर निर्बर करती है Hepatitis B वाइरस की संख्या क्या है वो आ एक्टिव है या नहीं है आपके लिवर को ओलरी डेमेज हुआ है या नहीं हुआ है आपकी उमर क्या है ये इन सब परिस्तितियों पर उसका ट्रीटमेंट उसका इलाज निर्बर करता है सर, Hepatitis B के लिए वैक्सिन्स एविलेवल हैं? देखिए सोभाग्या से ऐसा हुआ है कि पिछले कुछ सालों में Hepatitis B और Hepatitis C के च्छतर में बहुत प्रगती हुई है पहले Hepatitis B के लिए हमारे पास बहुत कारगर दवाया नहीं थी लेकिन अभी बहुत सारी मेडिसिन्स आ गई हैं 5 और 6 मेडिसिन्स ऐसी अवेलेबल है मार्केट में उन मेंसे कुछ ऐसी हैं जो मूँ से आप टेबलेट फोर्म में ले सकते हैं कुछ ऐसे हैं जो इंजेक्शन फोर्म में होते हैं जिनको आपको वीकली सप्ता की सप्ता लगाना पड़ता है दोनों इतरह की ओस्दियां जो है काफी कारगर है और Hepatitis B के वाइरस को आप निल पे ले जा सकते हैं दोनों इतरह की मेडिसिन्स से सर, Hepatitis B के मरीज को कितने दिनों तक या कितने महीनों तक दवाई खानी पड़ती है देखी, डिपेंड ये करता है कि आप इंजेक्शन ले रहे हैं या टेबलेट्स ले रहे हैं अगर आप इंजेक्शन ले रहे हैं तो एक निश्चित डूरेशन तक आपको लेना है कम से कम एक साल लेना पड़ता है, हो सकता है आपको जिन्दगी भर लेना पड़े और नॉर्मली उनका क्या खर्चा होता है जहां तक कोश्ट का सवाल है, कोश्ट भी अभी काफी कम आ गई है जो इंजेक्शन हैं, वो पांच हजार से दस हजार के बीच में हर इंजेक्शन कोश्ट करता है और जो टेबलेट्स हैं, वो दस रुपे से लेकर के 60-70 रुपे तक की पर टेबलेट्स अवेलेबल होती है सर, अगर कोई मरीज हेपेटाइटिस B का है और वो ट्रीक्मेंट नहीं करवाता है तो उसको क्या-क्या कॉंप्लिकेशन हो सकती है और किन-किन परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है देखे ये तो बहुती दुखध इस्तती होगी कि मरीज को इलाज की जरत है और वो इलाज नहीं लेता है अगर ऐसी कंडिसन आती है तो लिवर डेमेज हो सकता है, लिवर सिरोसिस हो सकता है, लिवर का कैंसर हो सकता है और liver cirrosis होने से बहुत सारी बिमारिया होती है kidney पर effect आ सकता है, खौन की उल्टी हो सकती है मरीज बेहोसί में जा सकता है, पेट में पनी हो सकता है, पीलिया हो सकता है ये सब बिमारियां liver cirrosis के बाद आ जाती है और उसके बद liver cancer बहुत ही खतरनाक बिमारी है एक बार liver cancer होने के बाद आदमी की जो उम्र है बहुत ही limited हो जाती है तो अगर आपको hepatitis B है और उसके treatment की जरत है तो निश्चित रूप से आपको treatment कराना चाहिए क्योंकि अब तो मैं समझता हूँ कि cost भी बहुत बड़ा factor नहीं है सर, hepatitis B का मरीज जब दवाई लेना चालू कर देता है तो इस चीज की कितनी कारेंटी होती है कि वो 100% ठीक हो जाएगा तेक यह treatment success होने के बहुत अच्छे chances हैं इंफेक्ट अभी जो medicines available हैं उनसे लगबग 80-90% cases में वारस को खतम किया जा सकता है तो यह 80-90% success rate बहुत अच्छी है और लगबग वाईरस बहुत सारे लोगों का 10 में से 8 या 9 लोगों का खतम हो जाता है जहां तक आपने बताया कि treatment duration क्या रहता है तो मैंने पहले ही बताया कि treatment duration कम से कम एक साल का रहता है और हो सकता है कि जिनकी पर दवाया लेनी पड़े यह डिपेंड करता है बहुत सारे conditions पे वारस की quantity पे आपके liver की condition पे और वारस की activity stage पे कि वारस active है या inactive है इसलिए मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि बहुत से लोग जो होते हैं कि आप किसी चिकित्सक के पास जाते हैं हेपिटाइटिस भी आपका positive है लेकिन आपको हेपिटाइटिस भी के treatment की जरत नहीं है कई बहुत मरीज भी हमारे पास आते हैं और वो कहते हैं कि हमारी हेपिटाइटिस भी है और हमें कुछ ने कुछ वारस की दवाई चालू कीजिए ऐसा होता है कि वायरिस की दवाई नहीं चालू करना उतना ही खतरनाक है जितना की वायरिस की बिना आवशक्ता के दवाई चालू करना क्योंकि वाइरस की limited दवाईं available हैं अगर आपने बिना आवशक्ता के दवाई चालू की तो हो सकता है कि साल दो साल बाद में वो दवाई आपके काम करना बंद कर दे और जिस दिन आपको दवाई की जरत होगी medicine की जरत होगी वाइरस के लिए दिन आपके पास कोई medicines available नहीं होगी वाइरस की दवाई को चालू करना आसान हो सकता है लेकिन उसे बंद करना बहुत मुस्किल हो सकता है इसलिए चिकित सक्से सही प्रामर्स करकर के और गेस्ट्रेंट्रोजिस्स या लिवर स्पेशलिस्ट को दिखा कर पहले इस तो निश्चित करें कि आपको medicine की जरत है या नहीं है medicine की जरत है तो निश्चित रूप से धुरन चालू कीज़े और उसको regular लीज़े क्योंकि ये बहुत जरूरी है वाइरस की limited medicines available है और resistance अगर वाइरस के अगंस्ट आती है तो आपके लिए भी खतरनाक है और community के लिए भी खतरनाक है उसको किस प्रकार पता चलेगा कि उसका treatment सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है और उसके शरीर से वाइरस खतम हो रहा है कि नहीं खतम हो रहा है इसके लिए बहुत ही simple तरीके होते हैं आप अपने लिवर की condition को जान सकते हैं लिवर function test एक simple सा लिवर function test होता है साथ में वाइरस खतम हो रहा है या नहीं हो रहा है इसको देखने के लिए एक hepatitis B virus DNA quantitative test होता है यानि कि वाइरस की quantity को आप बलड में एक simple test के द्वाराण measure कर सकते हैं कि before treatment आपके वाइरस का क्या quantity था और after treatment वाइरस की quantity आपके बलड में कितनी है इसके साथ साथ आप लिवर का आप structure देख सकते हैं अल्टरासाउंड में उससे आप देख सकते हैं कि लिवर में कुछ बदलाव आ रहा है या नहीं आ रहा है सर जो दवाईयां hepatitis B बीमारी को treat करने के लिए हैं उन दवाईयों के side effects normally क्या क्या होते हैं थोड़ा सा उसके बारे में बताइए देखिए जहां तक side effects का सवाल है जो oral medicines है, oral tablets है बहुत ही अच्छी tablets है, बहुत effective tablets है और जो नई tablets हैं उनका कोई resistance भी बहुत जादा नहीं है और उन में से ये जो दवाईयां हैं काफी हद तक safe हैं जो side effects reported हैं बहुत ही negligible हैं और मैं कहुँगा कि काफी safe दवाईयां available हैं injection से यह हो सकता है कि जब आप injection लगाएं तो थोड़े दिन तक आपको बुखार रह सकता है, जोड़ों में दर्द रह सकता है, स्रे में ठकान और कमजोरी लग सकती है सर अगर कोई मरीज hepatitis B positive है और उसने अपने परिवार के बाकी सारे सदस्यों का भी hepatitis B का test करवा लिया है और बाकी सारे लोग negative हैं तो उस इनसान को अपने परिवार के बाकी सदस्यों को इस बीमारी से बचाने के लिए क्या कोई उपाय करना चाहिए या कोई precaution लेना चाहिए ताकि उसके परिवार के बाकी लोगों को भी hepatitis B ना हो देखिए बहुत जरूरी है बचाव हमेसा अच्छा रहता है उपचार से और hepatitis B एक सुख़द बात ये है कि hepatitis B से बिल्कुल बचा जा सकता है 100% कुछी बिमारियां इतनी घातक हैं और प्रिवेंटेबल हैं साथ में जिनमें hepatitis B एक है खुशी की बात ये है कि कुछ राज्य सरकारों ने hepatitis B का free vaccination प्रोग्राम चालू किया है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रोग्राम पूरे हिंदुस्तान में free vaccination के तरह जैसे कि DPT और बाकी सब polio का वेक सिन लगते हैं वैसे सरकार को लगाने चाहिए लेकिन तब तक कुछ लोग ऐसे हैं जो कि हमारी PD में हैं या हमसे बड़े हैं और जिनको Hepatitis B के TK नहीं लगे हैं और कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनको Hepatitis B के TK नहीं लगे हैं उनको परिवार में सभी को Hepatitis B के TK लगाने चाहिए TK का कोश्ट बहुत ही कम होता है 50 रुपे से लेकर 300 रुपे तक का TK मिल जाता है मार्केट में इसकी तीन डोज लेनी पड़ती है जैसे अगर आप अभी लगाते हैं तो एक उसके एक मेने बाद और एक उसके छे मेने बाद और तीन डोज लगाने के बाद में एक ब्लटेश भी होता है जिससे आप कन्फर्म कर सकते हैं कि आप Hepatitis B के अगेंस प्रोटेक्टेड है या नहीं है तो बहुत सिंपल सी जानकारी है लेकिन बहुती काम की जानकारी है और बहुत बार Hepatitis B के पैसे हमारे पास आते हैं और उसके बाद उनको लगता है कि काश हमने ये वेक्सिन एटी का हमने समय पे लगाया होता तो आज साइध ये दिन नहीं देखना पड़ता तो एक मेसेज है मेरा जनता के लिए कि अगर Hepatitis B आपके घर में किसी को नहीं लगाया है वेक्सिन तो आप ये जरूर लगाएं किसी भी निकरतम अपने इस चिकत सक से चला लेकर तो उसकी पतनी को Hepatitis B होने के कितने कितने चांसिस है और क्या क्या खत्रा है तो आप बेरियर प्रोटेक्शन ले सकते हैं जिसे कंडम यूज कर सकते है उससे आप प्रोटेक्शन कर सकते हैं लेकिन अफ़ोचनेटली हेपिटाइटिस B के लिए वेक्सिन अवेलेबल है तो आप हेपिटाइटिस B का वेक्सिन अपने पार्टनर को लगाएं और बचाव का ये बहुत ये अच्छा शादन है सर अगर किसी मेल पार्टनर को हेपिटाइटिस B है और फीमेल पार्टनर को हेपिटाइटिस B नहीं है तो क्या वो अपने संतान के लिए प्लान कर सकते हैं? अगर मेल पार्टनर को हेपिटाइटिस B है और फीमेल को हेपिटाइटिस B नहीं है तो निश्चेत रूप से वो अपने संतान के लिए प्लान कर सकते हैं अगर इसका अपोजिट है तो भी संतान के लिए प्लान कर सकते हैं कि अगर फीमेल को है और मेल को नहीं है तो होता यह है कि मां से बच्चे में जब delivery होती है उस ताइम हिपिटाइटिस B के transmission के और जब गर्म में होता है तब भी कुछ chances होते हैं कि हिपिटाइटिस B मां से बच्चे में चला जाए इसलिए जो बी मां हिपिटाइटिस B से ग्रसित है उसको यह चाहिए कि वो अपने बच्चे जानकारी अपने चकित्सक को दे और उसके चकित्सक का एदायुत्वा बनता है कि जब भी बच्चा पैदा हो तो उसके पैदा होने के 24 गंटे के भीतर भीतर बच्चे को एक आर्म पे वेक्सिन लगाए और दूसरी आर्म पे हिपिटाइटिस भी इम्नो ग्लोबिलिन होता है उससे प्रोटेक्ट करें अगर ये दोनों चीज़े की जाती हैं बच्चे के जर्म के 24 आवर्स के बीतर बीतर तो 95% से ज्यादा चांसे हैं कि बच्चे को हिपिटाइटिस भी नहीं होगा लेकिन अगर बच्चे को प्रोटेक्ट नहीं किया जाता है तो 30% से 90% तक चांस हैं डिपेंडिंग ओन मदर्स वाइरल लोड और बहुत सारी कंडिसन्स के कि बच्चे को वाइरस ट्रांस्मिट हो सकता है इसलिए अगर आप किसी एंटिनेटल चेकप कराते हैं कहीं पर जाते हैं और प्रग्नेंट से के दुरान चेकप करते हैं तो हर चिकितसक का एदाइतों बनता है कि हर शो क्योंसा बताईए कि हिपटाइटिस B के मारीज को खाने पीने में कौन कौनसी साउधानिया बरतनी चाहिए देखिए हिंदुस्तान में जितने अंध्विस्वास पीलिय को लेकर हैं मुझे नहीं लगता कि किसी दूसरी बिमारी को लेकर के हैं आप माला पहनने से लेकर के खीर खाने तक और बहुत सारी पीली चीज़े नहीं खाना और पीले कपड़े नहीं पहना जितने भी इतरह के अंद्विस्वास और यह सब हो सकते हैं पीली यह से रिलेटेड हिंदुस्तान की जनता में बहुत गहरे बेठे हुए हैं बहुत सारे की मार्केट में दवायां ऐसी अवेलिबल होती हैं जिनके कोई फाइदा नहीं होता लेकिन लोगों ने सुना है और लोगों ने किसी ने कहा है इसलिए उनका सेवन करते रहते हैं सबसे पहले तो मैं यह बता हूँगा कि जब आप हेपटाइटिस भी या किसी भी कारण से लिवर की बिमारे से ग्रसित हैं तो कोई भी ऐसी दवाई ना लें जो कि आपके लिवर को नुक्सान कर सकती है और जिसके side effects के बारे में आपको अच्छी तरह से घ्यान नहीं है दूसरी चीज़ कोई भी पीली चीज़ कहने से लिवर की बिमारी नहीं होती है और तीसरी चीज़ यह है कि बिना किसी अंद्विश्वास में पड़े वे बिना कहीं इधर उधर की दवाई ट्राइ करे वे बहुत effective medicines available है उनको आप regular लें उनको छोड़े नहीं खाने पीने में संतुलित अहार लें वसा का सेवन कम करें प्रोटीन का सेवन ज्यादा करें बाहर का खाना नहीं खाएं जो मिर्च मसाले हैं जो infected food है उसको आप अवोड़ करें यह आपको ध्यान रखना है सर अगर किसी मरीज का लीवर जैसा कि आपने बताया कि अलकोहल लेने की वज़े से भी डैमेज होता है और बहुत सारी दवाईयों की वज़े से भी डैमेज होता है अगर किसी मरीज का लीवर किसी दवाई की वज़े से डैमेज हुआ है और अलकोहल की वज़े से नहीं डै और एक करके दो नहीं होते बलकि की चार मल्टिप्लाई करते हैं लीवर के डेमेज को अगर आप अल्री हिपिटाइटिस B से ग्रस्त हैं तो आपको एलकोहल का सेवन बिलकुल नहीं करना चाहिए आपको अपना वजन भी संतुलित रखना चाहिए क्योंकि अगर आपको साथ में आप अलकोहल का भी सेवन करते हैं आपको हिपिटाइटिस B भी है ये सब चीजे हैं तो आपका लीवर अगर 5 साल में खराब होने वाला हिपिटाइटिस B से तो उतना लीवर आपका एक ही साल में डेमेज हो जाएगा इसलिए हिपिटाइटिस B अगर आपको है तो एलकोहल और उन सब यसनों से आपको दूर रहना चाहिए जो कि आपके लिवर को नुकसान पहुचाते है सर अगर किसी मरीज को हिपिटाइटिस B के साथ साथ किड़नी की भी प्राबलम है तो उसको कौन कौन सी साउधानिया बरतनी चाहिए ताकि उसकी सिचुएशन और ज़्यादा खराब ना हो जह की लिवर और किड़नी में बहुत बड़ा रिस्ता है आप कह सकते हैं बही बेहन जैसा रिस्ता है और होता यह है कि जब हिपिटाइटिस B की वजब से लिवर खराब होता है तो किड़नी पे भी फोड़े दिनों में असर आने लगता है और जब liver कमजोर होता है तो kidney पे भी जोर पड़ता है और kidney भी वीग पड़ने लगती है अगर hepatitis B का मरीज है और kidney भी खराब है तो आपका जो खाने पीने में सावधनिया जो है वो आपकी और अधिक बढ़ जाती है साथ में आपका जो सपोच करोगी अगर आपको transplantation की विजरत पड़ती है तो उसमें भी आपको problem होती है क्योंकि liver के साथ साथ आपकी kidney को भी बदलना पड़ सकता है तो ऐसी इस्तती में इस्तती आपकी और भी गंबिर हो जाती है और आपको खाने पीने में जो साथान साथ दानिया है वो ना सिर्फ liver के लिहाद से बलकि kidney के लिहाद से भी आपको देखनी पड़ेगी डॉक्टर साब आप हमें बताईए ये liver transplant क्या चीज़ होता है liver transplantation किसे कहते हैं और किन किन स्थितियों में liver transplantation कराने की जरूरत पड़ती है और नॉर्मली भारत में कौन कौन सी जगहों पे liver transplant की सुवधाएं available है और कितना खर्चा आता है थोड़ सा liver transplant के बारे में आप हमे बताईए इसलिए जो donor का जिसका हम liver निकालते हैं उसका liver वापस regenerate होकर के बढ़ा हो जाता है और रिजर्व होने की वज़े से उसका काम चलता रहता है liver transplantation तब करते हैं जब liver इतना अधिक खराब हो जाता है जब आपको लगता है कि अब ये medicine से recover करने वाला नहीं है और liver में रिजर्व बहुत कम रहे गया है और इस liver के साहरे बहुत अधिक समय तक मरीज जिंदा नहीं रह सकता liver transplantation usually cirrhosis की इस्तती में या कुछ conditions में जब liver cancer होता है तब किया जाता है cirrhosis की जैसे कि मैंने बता है कि A, B और C तीन stage होती है तो C stage में आने पे liver transplantation किया जाता है liver transplantation आप केडेबरिक बोडी से भी कर सकते हैं यानि कि मृत व्यक्तिव के स्रीज से भी आप liver ले सकते हैं लोगों को यहाँ पर प्रथा नहीं है प्रणाली नहीं है लोगों में इस तरह की भावना नहीं है कि हम कुछ organs donate करें मैं कहुंगा कि जागरती नहीं है और हमारी जो पौरानिक प्रंपराएं हैं वो कुछ इस तरह की हैं कि हम organ donation नहीं करते हैं या जाग रुकता हमारे समाज में नहीं है जितने के पाश्चात्य समाज में है तो ये भी एक मेसेज है एक हिंदुस्तानी समाज के लेकर कि जो आप का जो सरीर है मरने के बाद भी जो है बहुत उपयोगी हो सकता है हो सकता है कि आखे डोनेट करने से लीवर डोनेट करने से किड्नी डोनेट करने से एक मरत सरीच से आप आड़ दस लोगों को जिंदा रख सकते हैं अब मरने के बाद में भी और मुझे लगता है कि किशिवी मरत व्यक्ति की सबसे बड़ी जो होती है आत्मा को शांती पदान करने का बहुत बड़ा तरीका हो सकता है दूसरा तरीका में जहां तक लीवर ट्रांस्प्लांटेशन के बात कर रहा हूँ हमारे हिंदुस्तान में बहुत बड़े सेंटर्स हैं बहुत अच्छे सेंटर्स खूल गए है जहां पर यह फैसलीटी अवैलिबल है कम से कम 15 पहां भी सेंटर्स हैं जहां पर लीवर ट्रांसप्लांटेशन होता है और कितना खरचा आता है थोड़ा सा लीवर ट्रांसप्लांटेशन के बारे में आप हमें बताइए यह बहुत ही अच्छा सवाल है किए बहुत ही उप्योगी भी है यह बात की liver transplantation में कितना खर्चा आता है बहुत सारे लोग हमारे समाज में इसलिए liver transplantation नहीं करा पाते किए उनके पास पैसा इतना नहीं होता है और जो लेकिन फिर भी अच्छी बात यह है कि विश्वर के सभी देशों में लगबग सबसे सस्तार लिवर ट्रांस्प्रांटेशन हिंदुस्तान में होता है जहां बहार ये ट्रांस्प्रांटेशन का खर्चा 2-3 क्रोड रुपय तक का आता है liver transplantation हिंदुस्तान में 20 लाग रुपय में होता है तो लगबग 20 लाग रुपय का खर्शा है यह वेरी कर सकता है different institutions में और हो सकता है 18 से 20-22 लाग और 25-30 लाग तक जाए बट 20 लाग रुपय लगबग एक average cost है liver transplantation की लेकिन liver transplantation में एक और risk होती है कि जब आपको liver recipient को जब लगाया जाता है तो उसकी body उसको reject ना करें उसके लिए उसको जिन्दगी पर दवायां खानी पड़ती है तो उनकी भी कुछ cost होती है initially जो है शुरुआत में हो सकता है 20-25 लाग पर मंद की दवायां खानी पड़े उसके बाद में धिरी धिरी दवायां कम हो जाती है तो उसके बाद हो सकता है 4-5 जार रुपे पर मंद की दवायां उसको जिन्दगी भर लेनी पड़े तो वो cost भी आपको future में देखनी होती है तो जब भी liver transplantation करा है दो चीजों की खास जरत है कि आपके पास उतना पैसा है या नहीं है और दूसरी चीज आपके पास donor है या नहीं है donor की भी कुछ शर्ते होती है सरकारी कानून है और उन कानूनों का पालन करना सभी के लिए अनिवारी है और उस कानून के अनुशार जो donor है सिर्फ परिवार में से होना चाहिए और या emotionally related आदमी होना चाहिए और आप liver कहीं से purchase नहीं कर सकते हैं कुछ लोगों का भावती common सवाल होता है कि हमें liver कहां से मिल जाएगा तो liver सिर्फ family member में ही दे सकता है और जो दे सकता है उसकी उमर 18-60 साल के बीच होनी चाहिए उसका liver स्वस्थ होना चाहिए उसके liver में कोई problem नहीं होनी चाहिए उसके लिए कुछ टेस्ट किये जाते हैं कि उसका liver स्वस्थ है या नहीं है उसकी उम्र ठीक है या नहीं है और वो अपनी मर्जिस से देना चाहता या नहीं देना चाहता ये सब बातों पर डिपेंड करता है डॉक्टर साहब आपने हेपटाइटिस B के बारे में हमें इतनी सारी जानकारियां दी आपका बहुत बहुत धन्यवाद दो धन्यवाद